हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल Healthy Life में। दोस्तों, हम लोगों की आदत होती है कि सुबह या शाम के नाश्ते में अक्सर हम लोग डेली बिस्किट खाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी ये आदत लगी हुई है तो आपको सचेत होने की ज़रूरत है। आज के ये वीडियो में हम उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो में हम बिस्किट खाने से यानी कि डेली डेली बिस्किट खाने से हमारे शरीर में क्या इफ़ेक्ट होता है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ये वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक अवश्य देखिएगा, क्योंकि ये एक बहुत ही ज़रूरी वीडियो है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकॉन को दबा के ऑल बटन पे क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, बिस्किट में वाइट पॉइजन यूज़ होता है। वाइट पॉइजन यानी कि मैदा। दोस्तों, मैदा एक बहुत ही खतरनाक चीज़ है जिसके बहुत ही नुकसान है, जो हम ये वीडियो में देखने वाले हैं। दोस्तों, ज़्यादातर बिस्किट जो है वो मैदे में से ही बनते हैं और मैदा हमारे पेट के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। वो भी अगर रोज़ रोज़ बिस्किट के रूप में हम लोग मैदा खाएंगे तो वो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है। दोस्तों, रोज़ रोज़ बिस्किट खाने से उसमें रहा मैदा हमारे पेट के अंदर हमारी आंतों के ऊपर चिपक जाएगा, क्योंकि वो बहुत ही चिकना होता है और वो हमारी आंतों को ख़राब कर देता है। दोस्तों, ये खाने से आपको पाइल्स जैसी तकलीफ़ आपको गिफ्ट मिलेगी, यानी कि ये आपको पाइल्स की तरफ लेके जाएगा। साथ ही मित्रों, ये खाने से आपको कब्ज़ की समस्या भी होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। दोस्तों, ये बिस्किट खाने से ये जो कब्ज़ होगा वो भी बहुत ही ख़तरनाक तरीके से होगा और आपको कई दिनों तक अपना पेट साफ नहीं होने की वजह से बहुत सारी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, इसीलिए मैं आपसे आग्रह करूंगा कि मैदे का आप कम से कम सेवन करें या तो बिल्कुल ही सेवन ना करें। दोस्तों, ये बात अलग है कि आप कहीं किसी के घर पे गए या कोई पार्टी या फंक्शन में आपने कभी-कभार बिस्किट या मैदा खा लिया, उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आप हर रोज़ अपने डेली रूटीन में चाय के साथ बिस्कुट या ऐसे ही नाश्ते में बिस्कुट खाने के आदी हो जाएंगे तो उसकी वजह से आपके शरीर में मैदा जमा होने लगेगा और जिसकी वजह से पहले जो बताई वो सभी बीमारियां शुरू हो जाएगी। दोस्तों, दोस्तों, दूसरा पॉइंट है उसमें ट्रांसफैट होता है। दोस्तों, ट्रांसफैट अगर आप लंबे समय तक डेली लेंगे तो वो आपके दिमाग को नुकसान पहुंचा सकता है। जी हाँ दोस्तों, और जिसकी वजह से दोस्तों याद शक्ति यानी कि मेमोरी पावर भी कम हो जाता है। तो दोस्तों, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप अपने बच्चों को डेली नाश्ते में बिस्कुट दे रहे हैं तो आप सचेत हो जाइए, सावधान हो जाइए और ये करना छोड़ दीजिए। और दोस्तों, बिस्कुट में जो तीसरा चीज़ होता है वो है मोनोसोडियम ग्लूटामेट। दोस्तों, ये चीज़ जब नई नई आई थी तो सबको बहुत ही अच्छा लगता था, इसके कारण अलग अलग फ्लेवर खाने को मिलते थे। लेकिन बाद में किसी एक कंट्री की कोई यूनिवर्सिटी ने रिसर्च में पाया कि ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। तो दोस्तों, ये तीनों चीज़ें जो मैंने बताई जो बिस्कुट में होती वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही नुकसानदायक होती है। इसके ऑप्शन में हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें घर पे बना के खा सकते हैं, जैसे कि रोटी है, बाजरे का रोटला हो गया, या फिर घर पे बनी गई बिस्किट जिसमें ये सब चीज़ें ना हो। गेहूँ के आटे से भी हम लोग बिस्किट बना सकते हैं, वो थोड़ी सी हेल्दी होती है कंपेयर टू मैदा। मगर दोस्तों, हम लोगों की आदत इतनी ख़राब हो गई है कि हमको चाय के साथ रोटी, बाजरे का रोटला ऐसा कुछ अच्छा नहीं लगता है। हमको डेली अलग अलग फ्लेवर के बिस्कुट खाने होते हैं जो कि हमारे शरीर को लंबे समय के बाद नुकसान पहुंचाते हैं। दोस्तों, बड़े-बड़े वैज्ञानिकों ने ये पाया है कि ये जो मोनोसोडियम ग्लूटामेट जो कि फ्लेवर में ऐड किया जाता है वो हमारी आँखों को भयंकर नुकसान पहुंचाता है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों यही एक कारण है कि हमारी नई पीढ़ी को यानी कि बच्चों को छोटी उम्र में ही आंखों में चश्मा लग जाता है। ये चश्मे के नंबर बिस्किट खाने की वजह से होते हैं दोस्तों। दोस्तों, आपको यूट्यूब में घर पे बिस्किट बनाने की बहुत सारी अच्छी अच्छी रेसिपी मिलेगी। अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट में लिखिए, मैं घर पे होममेड हेल्दी बिस्किट बनाने की रेसिपी आपको लिंक दे दूंगा। मगर दोस्तों, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये बाज़ार में मिलने वाले रेडीमेड बिस्किट आप डेली बेसिस पे हर रोज़ खुद या अपने बच्चों को देना बिल्कुल बंद कर दे। ये होममेड बिस्किट दोस्तों गेहूं के आटे से बनता है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। उसमें कोई साइड इफ़ेक्ट, कोई नुकसान नहीं होता है, उसमें कोई ट्रांसफैट भी नहीं होता है और अन्य कोई केमिकल जो शरीर को नुकसान करते हैं ऐसा कोई केमिकल भी नहीं होता है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको बिस्किट और मैदे से होने वाले नुकसान के बारे में उपयोगी जानकारी हासिल हुई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए तथा अपने दोस्तों और परिवारजनों में इसे शेयर कीजिए। यदि आप अन्य कोई सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखिएगा, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की अवश्य कोशिश करूँगा। Thank you.